मान लिजिए आपने अपने बच्चों के लिए चार कमरे का घर बनाया है तो आपके बाद सिर्फ दो कमरे आपके संतान को मिलेंगे दो कमरे कॉंग्रेस सप्पा की जो सरकार बनेगी वो सरफकार उसको हड़प कर लेगी मान लिजिए आपके पास दस भीगा खेत है तो पांच भीगा ही आपके बच्चों को मिलेगा बाकी कॉंग्रेस सप्पा की जो सरकार है वो हड़प कर लेगी आप अपनी संपत्ति क्या कॉंग्रेस सप्पा के ब्रस्ट पंजे के हाथ में जाने देंगे जरा पूरी ताकते बनाईए मुद्दा बड़ा गंबीर बनता जा रहा है जाने देंगे आपको गुशा आ रहा है और नहीं आ रहा है साथ क्यों S.C.S.T.O.B.C. के हग पर डाका डालने और बेहनों के मंगल सुत्र पर नजर डालने से पहले जरा इंडी गडबने वालों ये दिवार पर लखा हुआ पड़लो और कान खोल कर सुनलो जब तक मोदी जिन्दा है ऐसा कोई भी पाप करने से पहले आपको मोदी से निपटना पड़ेगा कर दो हुआ है